साल भर देश के अलग-अलग हिस्सों में HIV AIDS के प्रती जागरुकता फैला कर Red Ribbon Express ने शनिवार को अपना सफर पूरा कर लिया पिसले एक साल के दोरान Red Ribbon Express ने 23 राजियों के 162 स्टेशनों का सफर तै किया 12 जनवरी 2012 को राश्ट्री ये युवा दिवस के मौके पर रवाना की गई Red Ribbon Express का उद्देश भी इस बीमारी के खिलाफ युवाओं को जागरुक करना था इस देड़ साल में हमने और प्रगती की है अब 50 प्रतीशत नहीं बलके 57 परसंट हमारे न्यू इन्फेक्शन एक दशक में कम होए है हमारा जो गोल है वो है जीरो न्यू इन्फेक्शन का रेड रिबन एक्सप्रेस में लगी प्रदर्शनी के जरिये खरीब 1 करोड 14 लाख लोगों तक HIV AIDS के साथ ही दूसरी बीमारियों से जुड़ी जानकारी पहुँची ट्रेन में एक साल के दौरान 90,000 लोगों को HIV से जुड़ी सलहा दी गई जिसमें 75,000 लोगों की HIV की जांच की गई खास बात यह है कि महज एक दिन में तमिलनाडू के नागापटनम में 54,000 लोग इस ट्रेन को देखने पहुँचे AIDS के अलावा 75,000 लोगों के सामान्य स्वास्ति की जांच भी की गई और उनको फ्री दवाय दी गई HIV-AIDS is a scourge about which there are more myths than the reality in our country. I am confident that two and half crore of people whose lives you touched or who visited this, these three phases of the Ribbon Express must have got to know that it is the right of anyone if infected with HIV-AIDS to live a life of dignity. HIV-AIDS से जुड़े मिथकों को तोड़ने और लोगों तक सही जानकारी पहुचाने के मकसद से Red Ribbon Express को पहली बार 2007 में चलाय गया. तब से हर दूसरे साल इस विशेश ट्रेन को चलाय जाता है. लोगों तक स्वास्थ्य से जुड़ी जानकारी पहुचाने के लिए हिंदी के साथ-साथ दूसरी भाशाओं में भी सूचनाय मोहया कराई जाती है. रेलवे को देश की जीवन रेखा माना जाता है. यकीनन जिन्दगियों को बचाने की कोशिच में भी ये एहम भूमी का निभा रही है. नीतेंद्र सिंग, डीडी न्यूज, दिल्ली.